SSC GD 2020 का दोस्तों आप लोगों का जो री मेडिकल है, जिन लोगों ने पहले मेडिकल क्वालिफाई कर चुका है उन लोगों का री मेडिकल के बारे में हम आज एक्सपेक्टेड डेट आपको बताएंगे। दोस्तों ये एक्सपेक्टेड डेट होगी और इसी के आसपास दोस्तों आपका जो है री मेडिकल कंडक्ट कराया जाएगा, ये हम आपको गारंटी दे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। SSC GD के जो री मेडिकल है उसको लेकर आपके सारे जो डाउट हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा जो लोग री मेडिकल देने जाने वाले हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो का जो आज का टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जो एडिशनल कैंडिडेट हैं उनका मेडिकल स्टार्ट हो चुका है 24 तारीख से। ठीक है, अब ये जो मेडिकल है ये कब तक चलने वाला है, ये जो चलने वाला है दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो जो डीएमई के एडिशनल कैंडिडेट हैं विथ इफेक्ट फ्रॉम चौबीस आठ ट्वेंटी ट्वेंटी टू दस नौ ट्वेंटी ट्वेंटी, मतलब कि ये दस तारीख तक चलने वाला है। ठीक है, तीस कैंडिडेट पर डे यहाँ पर बुलाया गया है बोर्ड में। ठीक है, तो तेरह वर्किंग डेज हैं इसके, आप यहाँ से देख लीजिएगा, चौबीस से स्टार्ट है, दस तारीख तक ये चलने वाला है। ठीक है, तो इन लोगों का दोस्तों एडिशनल का मेडिकल तो कंप्लीट हो जाएगा चौब दस तारीख को, दस नौ को। अब बचेगा इनका री मेडिकल। अब इनका री मेडिकल तो बाद में होगा, पहले होगा आप लोगों का री मेडिकल, जो लोग पहले से मेडिकल क्वालिफाई कर कर बैठ चुके हैं और बहुत समय से वेट कर रहे हैं री मेडिकल का। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं री मेडिकल की। देखिए, अभी आप यदि सीआरपीएफ की वेबसाइट पर आएंगे तो आपको e admit card detailed medical examination का मिलेगा, जो कि एडिशनल कैंडिडेट का है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपका जो मेडिकल का एडमिट कार्ड है सीआरपीएफ की वेबसाइट में आएगा री मेडिकल का। ठीक है, इसकी हम आपको एक्सपेक्टेड डेट बता रहे हैं। ये दोस्तों एक्सपेक्टेड डेट है, इसी के आसपास जो है आपका स्टार्ट हो जाएगा री मेडिकल। ठीक है, मैं आपको गारंटी देता हूँ इसी के आसपास आपका री मेडिकल स्टार्ट होगा दोस्तों। सितंबर, ठीक है, सितंबर के लास्ट में, ठीक है, लास्ट वीक में या फिर अक्टूबर के फर्स्ट में ये आपका जो है री मेडिकल हंड्रेड परसेंट स्टार्ट हो जाएगा। अब वजह जान लीजिए, वजह क्यों है, क्या है दोस्तों। देखिए, यदि एस कोरोना इसकी प्रॉब्लम अब होता, अभी की कंडीशन के हिसाब से यदि कोविड नाइन्टीन इसकी प्रॉब्लम होता तो फिर तो एडिशनल का भी मेडिकल कंडक्ट नहीं कराया जाता। ठीक है, जब एडिशनल का मेडिकल कंडक्ट कराया जा रहा है तो री मेडिकल भी आपका कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, और वो कराया जाएगा अभी इसके ख़त्म होने के जस्ट पंद्रह बीस दिन बाद आपका जो है री मेडिकल कंडक्ट करवा दिया जाएगा। ठीक है, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। आप लोगों को Hotspot Study के द्वारा ये बताया जा रहा है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर री मेडिकल जो भी आपका आगे आने वाली प्रोसेस है SSC GD की, उसकी पल पल की अपडेट Hotspot Study आपको प्रोवाइड करवाएगा।